नमस्कार दर्शकों, जय सनातन धर्म की। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel GURUDEV ASTROLOGY में। तो तुला राशि वालों, आज रात 12 बजे ये एक देवी आपके घर में पधारने वाली है और आपके दुखों को दूर करने वाली है। घर का माहौल इतना शानदार हो जाएगा कि सारा परिवार एकदम मस्त रहने लगेगा। लेकिन कुछ बातों का ध्यान रखना होगा जो वीडियो में बताया है, शुरू से लेकर अंत तक देखते रहे। सबसे पहले सच्चे सनातनी इस वीडियो को लाइक करके कमेंट बॉक्स में जय श्री राम जरूर लिखे। दोस्तों, आज रात ठीक बारह बजे से मां लक्ष्मी चली है आपकी राशि में। बस कुछ बातों का ध्यान रखना पड़ेगा, आपके समस्त कार्य संपन्न होकर रहेंगे। दोस्तों, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आपके ऊपर और आपकी राशि के ऊपर आने वाला है, जिसके फल स्वरूप यह छह कार्य संपन्न होकर रहेंगे। तो आइए जानते हैं कि आप लोगों को क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए, जिससे माता लक्ष्मी की कृपा आपके ऊपर बनी रहे और मां लक्ष्मी कभी भी आपसे रूठे बिल्कुल नहीं। वीडियो बहुत ही खास है और हम आज के इस वीडियो में आपको कुछ संकेत बताएंगे और यह भी बताएंगे कि किस घर में मां लक्ष्मी अपनी कृपा बरसाती है और किस घर में मां लक्ष्मी बिल्कुल भी नहीं टिकती है। तो आपको कुछ गलतियां करने से रोकेंगे जिससे मां लक्ष्मी आपके ऊपर नाराज ना हो। तो आइए जानते हैं दोस्तों समस्त बातों को। इसलिए आपसे निवेदन है कि अगर आप भी अपना संसार सुखी चाहते हैं, अपने जीवन में धन दौलत चाहते हैं, माता लक्ष्मी की कृपा चाहते हैं, तो शुरुआत से लेकर अंत तक बने रहिएगा, क्योंकि आने वाले तीन सौ पैंसठ दिन आपकी जिंदगी के दोष तो बहुत ही खास, बहुत ही लाभकारी होने वाले हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा दोस्तों, इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और नीचे कमेंट बॉक्स में सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से तीन बार अवश्य लिखिए, जय लक्ष्मी माता, जय लक्ष्मी माता, जय लक्ष्मी माता। माता रानी का आशीर्वाद आपके ऊपर बना रहेगा। तो आइए जानते हैं कि अब आखिर आप लोगों को क्या करना है, क्या नहीं करना है। दोस्तों, आने वाला समय जो है आपके लिए बड़ा ही विशिष्ट है। अगर आपने इसका फायदा उठा लिया तो आपका पूरा जीवन दोस्तों निखर जाएगा। दोस्तों, आप तो यह जानते ही हैं कि हिंदू धर्म में माता लक्ष्मी को धन की देवी बताया गया है। धन की देवी हम मानते हैं माता लक्ष्मी को। इनकी कृपा से व्यक्ति सभी सुखों को भोगता है। लेकिन क्या आपको पता है कि किस जगह पर बरसती है धन की देवी की कृपा और किस जगह से रूठ कर चली जाती है माता लक्ष्मी? तो ध्यान से सुनिएगा। जीवन में तमाम तरह के सुखों और जरूरतों को पूरा करने के लिए हर कोई दिन रात मेहनत करता है। दोस्तों, अपने परिवार को सुख पहुंचाने के लिए भी हर कोई दिन रात मेहनत करता है और अपने घर में माता लक्ष्मी की पूजा अर्चना भी करते हैं। लेकिन कई बार इन सभी प्रयासों के बावजूद कुछ लोगों को शिकायत रहती है कि वह मेहनत भी कर रहा है, वह दिन रात दोस्त भट्टी में तप रहा है, फिर भी उसके घर में माता लक्ष्मी बिल्कुल नहीं आती है। उसके घर में पैसा बिल्कुल भी नहीं टिकता। तो ऐसे में सवाल है कि उनके घर में पैसा क्यों नहीं टिकता है? आखिर वह कौन से कारण है जिसके कारण किसी किसी पर धन की देवी वर्षा करती है तो किसी किसी के घर से बिल्कुल रूठी हुई ही चली जाती है। तो आइए विस्तार से जानते हैं कि माता लक्ष्मी किसके घर में वास करती है और किसके घर में पल भर भी नहीं टिकती है। दोस्तों, ध्यान से सुनिए कि अगर आप ये गलतियां करते हैं तो आपके घर में माता लक्ष्मी कभी भी नहीं टिकती है। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। पहला कारण है कि मान्यता है कि जो लोग सूर्योदय और सूर्यास्त के समय बिस्तर पर सोते रहते हैं, उन लोगों के यहां धन की देवी नाराज होकर चली जाती है। इसलिए आपसे निवेदन है कि कभी भी सूर्योदय और सूर्यास्त के समय बिस्तर पर मत सोते रहिए। दोस्तों, अगली चीज होती है कि मान्यता यही है बरसों से कि जिन घरों में स्त्रियों का अनादर होता है, उस घर से धन की देवी नाराज होकर चली जाती है। इसलिए आपको भी ध्यान रखना है कि आपके घर में कभी भी बहू बेटी किसी का भी अनादर ना हो, चाहे माता हो या चाहे दादी हो, बहू बेटी किसी का भी स्त्री का अनादर नहीं होना चाहिए। अगली चीज है दोस्तों, घर में झूठे बर्तन सूखे पड़े रहते हैं, धन की देवी उनके घर से नाराज होकर चली जाती है। इसीलिए कभी भी घर के चूल्हे पर झूठे बर्तन नहीं रखना चाहिए और रात को ही सारे झूठे बर्तन धो लिए जाएं तो बहुत अच्छा रहेगा। आप मां लक्ष्मी की कृपा पाना चाहते हैं तो चूल्हे और उसके आसपास का एरिया हमेशा साफ सुथरा होना चाहिए। अब बात दोस्तों ध्यान से सुनिए हमारी कि वास्तु में उत्तर दिशा को भगवान कुबेर का स्थान माना गया है, जो उत्तर दिशा है। ऐसे में इस स्थान पर कभी भी किसी भी प्रकार का वास्तु दोष नहीं होना चाहिए। यदि आप चाहते हैं कि आपके यहां धन का भंडार हमेशा भरा रहे तो भूलकर उत्तर दिशा में कूड़ा या फिर बेकार की चीजों को न रखें। धन की देवी की कृपा बनी रहे, इसके लिए उत्तर दिशा और ईशान कोण को हमेशा साफ सुथरा रखा रहने दें। ध्यान दीजिएगा इस पर, जिन लोगों के घर में सूर्यास्त के बाद झाड़ू लगाया जाता है, उस घर से भी धन की देवी मां लक्ष्मी नाराज होकर चली जाती है। घर में शाम के समय में झाड़ू लगाना बहुत बुरी बात है और अगर जरूरी है तो दोस्तों डस्टबिन रखे और उसमें अपने अगले दिन प्रातःकाल उसे फेंक दें। डस्टबिन में झाड़ू जो है कचरा उसे डाल सकते हैं, परंतु दरवाजे के बाहर मत करिएगा। अब बात करते हैं कि आखिर किस घर में माता लक्ष्मी प्रसन्न रहती है। उस घर में सालों साल माता लक्ष्मी वास करती है।
इसलिए बिल्कुल ध्यान से सुनिए कि जिस घर में श्री यंत्र की पूजा, श्री यंत्र की पूजा और श्री शुक्ल का प्रतिदिन पाठ होता है तो दोस्तों वहां पर मां लक्ष्मी का वास बना रहता है। आप चाहे तो शुक्रवार के दिन, यानी कि माता लक्ष्मी के बाहर के दिन, श्री यंत्र की पूजा और सूक्त का पाठ कर सकते हैं। प्रतिदिन करें तो बहुत अच्छी बात है। अगली चीज है कि धन की देवी की कृपा पाने के लिए हमेशा घर के ईशान कोण तथा ब्रह्म स्थान को स्वच्छ और पवित्र बनाए रखें। अगली चीज है कि धन की देवी को तुलसी, केला और आंवले के पेड़ में भगवान विष्णु के साथ वास होता है। ऐसे में जिस घर में इन पेड़ों के नीचे प्रतिदिन शुद्ध घी का दीपक लगाया जाता है, वहां पर कभी भी धन धान्य की कमी नहीं होती है। तो दोस्तों, आप तुलसी का पौधा लगा सकते हैं, केले का पौधा भी लगा सकते हैं, आंवले का पेड़ भी लगा सकते हैं और घी का दीपक प्रतिदिन लगाएं। दोस्तों, माता लक्ष्मी हमेशा वास करेगी। अगली चीज है कि स्वच्छता में ही धन की देवी का वास रहता है। दोस्तों, इसलिए घर को हमेशा साफ सुथरा रखें। घर में जाले ना हो, मकड़ी के किसी प्रकार साफ सफाई के लिए प्रयोग में लाई जाने वाली झाड़ू है, उसको भी धन की देवी माता लक्ष्मी का ही प्रतीक माना गया है, इसलिए उसे भी कभी भी पेड़ से नहीं छूना चाहिए। उसे उचित स्थान पर लोगों की नजरों से दूर रखें। झाड़ू को झाड़ू को भी सम्मान दें। दोस्तों, जब दोस्तों उसको उसका धोख भी अवश्य दें जब भी लाभ लगे। मान्यता है कि माता लक्ष्मी की साधना कभी भी अकेले नहीं करनी चाहिए। माता लक्ष्मी की साधना भगवान गणेश जी के साथ या फिर भगवान विष्णु जी के साथ करनी चाहिए। जिस घर में गाय और भगवान विष्णु की विशेष रूप से आराधना की जाती है, वहां पर माता लक्ष्मी का वास हमेशा बना रहता है। तो दोस्तों, इन चीजों को आप हमेशा ध्यान में रखिए। अब बात करते हैं कि आखिर आपके जीवन पर इन चीजों का क्या असर पड़ रहा है। आने वाला समय तीन सौ पैंसठ दिन आपके लिए कैसे दिखाई दे रहे हैं। तो सबसे पहले हमने बता दिया है कि हाँ भाई, ये चीजें तो आपको नहीं करनी है तो नहीं ही करनी है, और जो चीजें करने के लिए बोला गया है वह करिएगा, आपका हर एक प्रत्येक कार्य बन जाएगा। अब दोस्तों, आने वाला जो समय है बहुत ही अच्छे संकेत दे रहा है। माता लक्ष्मी आपकी राशि में है, तो अगर आप नौकरी करते हैं तो आपको आपके हिसाब से सारे काम अवश्य बनेंगे। दफ्तर में आपके सभी काम बिना किसी बाधा के पूरे होंगे। आने वाले समय में साथ ही आप काफी तरोताजा और ऊर्जावान भी महसूस करेंगे। पिछले समय में अगर आपके ऊपर आलस्य हावी था तो अब आलस्य बिल्कुल भी नहीं रहेगा। व्यापार से जुड़े जातकों को दोस्तों सही फैसलों के अच्छे नतीजे मिल सकते हैं। आपका जो कामकाज तेजी से आगे बढ़ेगा, तेजी से आगे बढ़ेगा। माता लक्ष्मी का नाम लेकर हर कार्य की शुरुआत करिएगा। पारिवारिक जीवन में भी स्थिति अनुकूल रहेगी। ध्यान रखें, कलह से बचें, लड़ाई झगड़ा ना हो।
आपके घर में जिस घर में दोस्तों लड़ाई झगड़ा होता है वहां भी माता लक्ष्मी नहीं टिकती है, क्योंकि जिस घर में कलह का लड़ाई झगड़ा रहता है तो फिर वहां मां लक्ष्मी कैसे टिकेगी, आप सोच सकते हैं। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही सारी जानकारी दी गई है। आशा है आपको हर एक बात समझ आई होगी। अगर कोई बात समझ नहीं आई हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बता दें। धन्यवाद दोस्तों। जय माता दी। आपका भविष्य उज्जवल हो। डो हमने तो पहले ही कहा था, परंतु आप लोगों ने केवल अपनी मनमानी ही करी है, परंतु अब आने वाला समय आपके लिए और ज्यादा कठिन होने वाला है। आपकी ही गलतियां दोस्तों आपको रोजाना प्रतिदिन डुबो रही हैं और धीरे धीरे करके दोस्तों आप लोगों को बर्बाद किए जा रही है। आने वाला समय और कठिन है। इस वीडियो के अंदर हम आप लोगों को आने वाले समय का महाराज फल बताने वाले हैं। आपकी ही कुछ गलतियों से आपको अवगत कराने वाले हैं। ज्यादा कुछ बिगड़ा नहीं है अभी तक, अभी भी समय है। दोस्तों इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा, क्योंकि यह वीडियो आपकी जिंदगी को बेहतर बनाने का काम करने वाली है। आने वाला समय आपके लिए कैसा रहेगा, आपका व्यापार कैसा रहेगा, नौकरी कैसी रहेगी, स्वास्थ्य कैसा रहेगा, प्रेम संबंध कैसे रहेंगे, इस वीडियो के अंदर सारी की सारी जानकारियां देने वाले हैं। तो दोस्तों आपसे निवेदन है, शुरू से लेकर अंत तक देखते रहिएगा। आपने पिछले समय में भी ध्यान नहीं दिया था, परंतु सब दोस्तों समझदार वही है जो एक गलती को बार बार नहीं करे। तो आइए अंत तक देखिए, बार बार ऐसा मौका नहीं मिलता है। सबसे पहले इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर सच्चे मन सच्ची श्रद्धा से जरूर जरूर लिख दीजिएगा। जय बजरंग बली पवन पुत्र हनुमान जी की कृपा आपके और आपके परिवार के ऊपर बनी रहेगी। आइए दोस्तों जान लेते हैं क्या बड़े संकेत दे रहे हैं ग्रह सितारे। भविष्य में आपका जीवन कैसा रहने वाला है, क्या गलतियां आपको नहीं करना है। ध्यान से सुनिएगा दोस्तों। जैसे जैसे जीवन आगे बढ़ रहा है, समय आगे बढ़ रहा है, चीजें बदल रही हैं। दोस्तों ग्रह गोचर भी बदल रहे हैं, वैसे ही आपको भी अपने जीवन में परिवर्तन लाने ही पड़ेंगे। समय अनुसार परिस्थितियों को देखकर अपने जीवन में परिवर्तन लाएं, अपनी दिनचर्या में परिवर्तन लाएं, अपने व्यवहार में लचीलापन लेकर आएं, अपनी गतिविधियों में दोस्तों धीरे धीरे परिवर्तन लाना पड़ेगा आपको, तभी जाकर आप दोस्तों इस नई दुनिया में आगे बढ़ने के लायक बनोगे। दोस्तों दुनिया तो आगे बढ़ रही है, परंतु आपके विचार वही है, आपके दोस्तों दिनचर्या भी वही है, आपकी गतिविधियां भी वही है, आपका व्यवहार भी वही है। परंतु यह जो दोस्तों कलयुग है और धीरे धीरे चीजें और ज्यादा दोस्तों समय के साथ साथ रफ्तार पकड़े हुए है, तो आपको भी रफ्तार तो पकड़नी ही पड़ेगी, इसलिए भाग्य के साथ तो देना ही है। दोस्तों ग्रह गोचर भी साथ देंगे, परंतु खुद में परिवर्तन भी करना है।
परिवर्तन से तात्पर्य है दोस्तों कि अपनी सोच में परिवर्तन लाना पड़ेगा, अपने कार्यों को करने के तरीके में परिवर्तन लाना पड़ेगा, अपने व्यवहार में परिवर्तन लाना पड़ेगा। अपनी बेहतर कार्य प्रणाली की वजह से लोगों के समक्ष आप प्रशंसा का पात्र भी बनेंगे। दोस्तों, आपको सोशल मीडिया या किसी मित्र द्वारा महत्वपूर्ण सूचनाएं मिलेगी आने वाले समय में, जो आपके लिए लाभदायक रहेगी। किसी भी दोस्तों सूचना को नजरअंदाज मत करिएगा। आपके लिए एक छोटी सी सूचना आपके जीवन को दोस्तों बेहतर बनाने का काम कर सकती है। इस समय दोस्तों जो लोग कारोबारी हैं, कारोबारियों की स्थितियों में सुधार आता हुआ दिखाई देगा। दोस्तों, आपको अपनी मेहनत और योग्यता के अनुकूल ही परिणाम मिलेंगे। यह बात अच्छी है दोस्तों, इसलिए मेहनत से पीछे मत हटेगा। आपको नए ऑर्डर मिलेंगे, नए अनुबंध भी दोस्तों आपको प्राप्त होंगे। अपने ऑफिशियल फाइलें और दस्तावेजों को पूरी तरह से आने वाले समय में सुनिश्चित कर लें और सुरक्षित रखिएगा। दोस्तों, इस समय हर एक परिणाम का विचार आपको करना है और दोस्तों योजनाएं बनानी है। लोगों से खुद को दूर रखकर आप अपनी योजनाओं पर काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। अपने अकेलेपन को दोस्तों बढ़ाने ना दें, इस बात का भी ध्यान रखिएगा। जिन लोगों के साथ समय बिताकर आपको दोस्तों अच्छा लगता है, ऐसे लोगों के साथ जुड़े रहना जरूरी है दोस्तों, इसलिए इन बातों का हमेशा ध्यान रखिएगा। वहीं दोस्तों, ये जो समय है आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेगा आने वाला। जैसा कि हमने कहा कि कुछ गलतियां आपकी जो है, जो आप पिछले समय भी कर रहे हो और आने वाले समय में भी करोगे, तो फिर परिस्थिति और विकट हो जाएगी। ऐसे में आप लोगों की सबसे बड़ी समस्या है दोस्तों, बहुत अधिक भावुक रहना, ये आपकी सबसे बड़ी कमजोरी है। दोस्तों, आपको कोई कुछ बोल भी देता है तो दोस्तों आप भावुक हो जाते हैं। लोगों का छोटा सा दोस्त रवैया आपको प्रभावित कर देता है। दोस्तों, इस पर काबू पाना ही पड़ेगा, वरना दोस्तों इस कमजोरी का पिछले समय में भी लोग फायदा उठा रहे थे, आने वाले समय में भी लोग फायदा उठाएंगे। इसलिए दोस्तों भावुक मत रहें और ज्यादा इमोशनल फूल बनने की भी जरूरत नहीं है। चतुर चालाक बनकर ही आगे बढ़ना पड़ेगा, क्योंकि कुछ लोगों की प्रवृत्ति यही होती है कि वह भावुक होते हैं, वह चतुर चालाक नहीं बन पाते हैं। परंतु दोस्तों आपकी जो राशि है उसमें यही दोस्तों संकेत है कि चतुर चालाक बनना पड़ेगा, वरना दुनिया तो दोस्तों लूट कर खा ही जाएगी। आपको फिर आगे कैसे बढ़ेंगे आप? इस स्थिति तो दोस्तों और बिगड़ेगी ही बिगड़ेगी, इसलिए ध्यान रखिएगा दोस्तों। वहीं दोस्तों ध्यान से सुनिए, ज्यादा कार्यभार यानी कि हद से ज्यादा खुद के ऊपर जिम्मेदारियां लेना बहुत ही दिक्कत है। दोस्तों आप किसी को ना नहीं कह पाते हैं, यह भी आपकी बहुत बड़ी कमजोरी है।
लोगों को ना कहना सीखना पड़ेगा आपको, क्योंकि ना नहीं कहोगे तो दोस्तों खुद के ऊपर बहुत बोझ बढ़ जाएगा, खुश नहीं रह पाओगे। इस बात का ध्यान रखिए कि आप हर किसी की दोस्तों मनोकामनाएं पूरी नहीं कर सकते। आप कोई भगवान नहीं है, आप हर किसी को खुश भी नहीं कर सकते हैं। आप कोई कठपुतली नहीं है, ना ही और दोस्तों आप कोई सर्कस का जोकर है, इसलिए ध्यान रखिएगा, हर किसी को खुश करना छोड़ दे दीजिए, हर किसी की बातें मानना बंद कर दीजिए, खुद के लिए जीना सीखिए। सबसे पहले दोस्तों इस जीवन में खुद को खुश रखना जरूरी है। खुद खुश रहोगे तो अपने परिवार को भी खुश रख पाओगे। वहीं दोस्तों आने वाला समय सेहत के लिहाज से भी बहुत महत्वपूर्ण होगा। आपकी ही गलतियां आपकी सेहत को बार बार बिगाड़ दिए रही हैं। सेहत के लिए थोड़ा सा एक्टिव हो जाएं। खान पीन का ध्यान रखिएगा, वरना आने वाला समय दोस्तों कमजोरी का शिकार आपको होना पड़ जाएगा। दोस्तों कभी कभी हम दोस्त जवानी में खुद का ध्यान नहीं रखते, परंतु इस बात का ध्यान रखिए कि आज अगर हमने अपना ध्यान नहीं रखा, क्योंकि आज तो शरीर अच्छा है, परंतु अगर आज हमने ध्यान नहीं रखा, आने वाले समय में जल्दी ही परेशानियां आ जाएंगी, चाहे आप अच्छे भी क्यों ना हो। दोस्तों शरीर को और मजबूत बनाना ही पड़ेगा। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि दोस्तों आने वाला समय है, आपको अपने व्यक्तिगत और व्यावसायिक कार्यों पर जितनी मेहनत आपको करोगे उतनी ही दोस्तों आपको अच्छे रिजल्ट भी मिलेंगे। इसीलिए मेहनत करनी पड़ेगी, चाहे व्यक्तिगत हो या व्यावसायिक हो। घर में कोई दोस्त धार्मिक गतिविधि संबंधित योजना भी बन सकती है। जो लोग युवा हैं उनको किसी समस्या का समाधान मिल जाएगा। आने वाले जीवन में दोस्तों करियर में भी कोई अगर परेशानी आती है तो उसका समाधान मिल जाएगा, आपको इससे राहत मिलेगी। अब दोस्तों ध्यान से सुनिए कि आपसी संबंधों में गलतफहमी और शक की स्थिति को जगह ना दें, क्योंकि समय धीरे धीरे इन चीजों को बढ़ावा देगा। दोस्तों चाहे वैवाहिक जीवन हो या फिर दोस्तों पारिवारिक जीवन या फिर दोस्ती यारी भी क्यों ना हो, गलतफहमी और शक बढ़ सकता है आपके अंदर भी और सामने वाले के अंदर भी। इसलिए इन चीजों को जगह ना दें, संबंध खराब हो सकते हैं वर्तमान में। दोस्तों ध्यान रखिए कि किसी भी नकारात्मक बातों को याद मत रखिएगा, इससे कुछ हासिल नहीं होना है, केवल और केवल दोस्त दुखी ही आप रहेंगे। तो दोस्तों आने वाले समय में आपकी राशि को क्या-क्या ध्यान में रखना है, उनका जीवन की ओर जा रहा है, क्या-क्या खुशियां मिल सकती हैं, सभी जानकारियां दी हैं। दोस्तों यह वीडियो केवल और केवल आपकी राशि के लोगों के लिए है, आपकी राशि आपकी है। तो दोस्तों इस वीडियो में जो भी बताया है वह अवश्य करिएगा। अपने मित्रजन परिवारजनों में भी इस वीडियो को साझा करें। धन्यवाद। दोस्तों कोई भी सवाल हो, कोई भी परेशानी हो, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर लिख दीजिएगा, समाधान आपको जरूर बताएंगे।